तो हाँ डियर इस्टुडेंट्स आज हम नमबर सेवन इसको अंडर्स्टैंड करेंगे और राइट कैसे करेंगे है ना कैसे हम लिखेंगे यह सिखेंगे लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक हमबल रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जब भी आप वीडियो देख रहे हो क्योंकि बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर्स या सौरी वॉच्च करने वाले हैं जो उन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे अनलेटिक्स से ऐसा पता चला हमें तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर हाभ तो आप आनेवाले वीडियो को और पहले देख सकते हो आइए अब हम पर हमारा नमबर हैं तो फीर हमारी ट्रेण 多 पर हमारी हैं अब उस ट्रेण में कितने डबब है कितन कंपार्टमेंट हैं मैं उसला क attends कर ले तो इस में वान 2, 3, 4, 5, 6, 7 कितने कंपार्टमेंट है? 7 और यह 7 हम कैसे लिखते हैं? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह है नमबर हमारा 7 और इसकी स्पेलिंग होती है S-E-V-E-N क्या होती है? S-E-V-E-N 7 6 and 1 make 7 क्या लिखा है? 6 and 1 make 7 तो जो 6 object हो उसमें 1 object अगर आपने add कर दिया तो हमारा बन जाता है 7 तो इसके पहले हमने क्या क्या पढ़ लिया? हमने पढ़ लिया 1, 2, 3, 4, 5, 6 और अब हम क्या पढ़ेंगे? 7 क्या पढ़ेंगे? 7 तो 7 कैसे बनता है? इस तरीके से ठीक है? तो हमने क्या बना लिया? 7 बना लिया और यहाँ पे भी 7 आप देख सकते हो तो हमने यह 7 भी बना लिया है आपे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 की बाद हमारा है 7 और अगर हमें finger से 7 दिखाना है तो 5 वन हैंड में और 2 सेकेंड हैंड में तो 5 प्लस 2 भी 7 हो गया आईए अब हम objects को count करते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो ना कि जो छोटा सा doll होता है उस तरीके से कुछ तो बना कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है तो कितने हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 कितने हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और यहाँ पे अभी जो ducklings हैं वो ducklings कितनी है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 पे फिर देख लीजे ducklings जैसी ही है या फिर आप कह सकते हैं जो chickens होते हैं वो भी हो सकती हैं तो यहाँ पे हमें draw करना है draw 7 bits तो bits क्या होते हैं? मैंने आपको हर बार बताया है मन का तो आप यहाँ पर कितने draw करने होंगे हमें? 7 करने होंगे तो आईए हम draw करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो हो गए dear students यहाँ पर हमने कितने 7 bits को क्या किया है? draw कर दिया है तो इस तरीके से हमने सीख लिया number 7 भी तो number 7 तक जाने के लिए हमें का चाहिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then 7 तो आईए अब हम इसमें देखेंगे जो rhyming की कुछ lines दी हुई हैं वो 7, 7, 7 a rainbow has color 7 a week has days 7 तो 7, 7, 7 a rainbow has color 7 a week has days 7 तो 7, 7, 7, 7 है और rainbow में कितने color होते हैं? 7 color होते हैं और week में कितने days होते हैं? 7 days होते हैं तो rainbow में 7 color कौन कौन से हैं तो उसके लिए आप विब ग्योर याद रखें विब विब फिर ग्योर जी वाई ओ आर अब यह क्या है? तो dear students इससे हम color बना देंगे V for violet I for indigo B for blue G for green Y for yellow O for orange R for red तो इस तरी किसे जो 7 colors हैं वो आ गया हैं फिर से याद रखें विब ग्योर और विब ग्योर में V for violet I for अपका indigo B for blue G for green Y for yellow O for orange Red for Sorry R for red And then जो weekdays हैं weekdays तो हमें learn हैं Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday तो यह भी हमारे कितने counting में 7 हैं तो हमने समझ लिया कि number 7 क्या है और उसे हम कैसे लिखते हैं आईए जो नीचे activities हर एकलेशन में जैसे दी है वैसे यहां पर भी हमें मिलेगी और उसे हम क्या करते हैं complete करते हैं तो अब हमने जो number हम 6 सीख रहे थे तभी हमने क्या दिखा था कि एक हमारे पास string होगी और उस string से हमें क्या करना है जो भी objects दिये हैं तो उसमें यह number कितना है यह number है हमारा 7 7 तो 7 number को हमें strings को क्या करना है ऐसे loop में या फिर ऐसे place करना कि loop में कितने आए 7 आए तो अब पहले हम objects काउंट कर लेते हैं आप कंदिल दिख रहा है तो यह 1,2,3,4,5,6,7 तो इन string को हम ऐसे रखेंगे कि सिर्फ यह जो 7 objects हैं यह हमारे उसमें आ गए है की नहीं और यह 2 बाहर रह जाएंगे क्योंकि 7 हमारे complete हो चुके हैं आप यह देख सकते हो दिया या lamp तो lamp पे दिया है तो इसको भी पहले count कर लेते हैं then string रखते हैं तो 1,2,3,4,5,6 and 7 में इसे ले लेता हूं तो यह हो गया 1,2 3,4 5,6,7 तो अब मैं string ऐसे रखूंगा कि सिर्फ हमारे 7 objects से उसमें आए और आप मैंने तो इस तरीके से लिया है आप उपर उपर भी ले सकते हो इसे 1,2,3,4,5,6,7 भी ले सकते हो या बाकी किसको भी ले सकते हो तो इस तरीके से आपको 7 objects को ही उस string के loop में रखना है अब हम 7 कैसे write करेंगे यह सिखते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना है कि एक ऐसे starting में horizontal line और slanting line ले रहने बस 7 हो गया है कि नहीं एक ऐसे horizontal starting line and then slanting line 7 इस तरीके से इस तरीके से जो dots हैं उससे सिर्फ हम मिला देंगे तो हमारा क्या बन जाएगा 7 बन जाएगा तो यह हमने देख लिया कि 7 कितने easily बन गया है और कभी-कभी देखिए the instruments इसके बीच में भी हम इस तरीके से एक जो आपकी horizontal line होती है उसको put कर देते हैं तो इस तरीके से भी आपका 7 बनता है बट यहां जैसा दिया है आप वैसा बनाईए then हम practice करते हैं खुझ से एक horizontal line starting में देने slanting line हमारा 7 बन गया तो इस तरीके से आपको 7 बनाना है तो I hope dear students आपने 7 इस number को भी easily सीख लिया है और इसकी spelling के मैं बात करूँ तो इसकी spelling होती as-e-v-e-n 7 तो आज हमने 7 इस number को भी complete कर लिया तो I hope आपको यह अच्छे से समझ में आया है और यह वीडियो अच्छी लग रही है तो इससे like करिए कि आपको और भी कुछ चाहिए क्या या फिर कुछ आप suggestion देना चाहते हो तो comment करके भी आप मुझे बता सकते हो और इसे अपने दोस्तों में share करिए और चैनल को subscribe भी करिए हम next वीडियो मिलेंगे नए number के साथ तब तक के लिए goodbye and take care